गर्मी का प्रकोप लगातार जारी है। आज Bihar के 18 जिलों में लू चलने की संभावना है। मौसम विभाग ने इसको लेकर ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग की माने तो पटना, मुजफ्फरपुर और शेखपुरा में तापमान बढ़ने से रातें गर्म रहेंगी। राजधानी समेत पूरे राज्य में पिछले कुछ दिनों से लगातार उत्तर पश्चिमी हवाएं चल रही है। मौसम विभाग की माने तो आज उत्तर Bihar के जिलों में अधिकतम तापमान एक से तीन डिग्री सेल्सियस की बढ़ोतरी होगी। हालांकि दक्षिण Bihar में तापमान में कोई खास बदलाव की उम्मीद नहीं है। मौसम विभाग के अनुसार रविवार को प्रदेश का न्यूनतम तापमान 31.2 डिग्री सेल्सियस पहुंच गया। इसके चलते लोगों को रात में भी राहत नहीं मिल पा रही है। दिन और रात में भीषण गर्मी ने लोगों को परेशान कर रखा है। सुबह चार बजे के बाद ही गर्मी से कुछ राहत मिल पा रही है। बीते रविवार को सुबह से ही तेज धूप खिली रही। धूप की तलखी के कारण सुबह आठ बजे से ही गर्म हवाएं चलनी शुरू हो गई। पटना, औरंगाबाद, दरभंगा, शेखपुरा, खगड़िया, सुपौल, नवादा, बांका, पूर्णिया, मुजफ्फरपुर, पूर्वी चंपारण, गोपालगंज, जमुई, भोजपुर, नालंदा, सिवान, अरवल और भागलपुर जिलों में अलग-अलग स्थानों पर लू चलने की संभावना है। साथ ही आपको बता दें कि मौसम विभाग के अनुसार 28 शहरों में अधिकतम तापमान बढ़ा है और 21 शहरों में न्यूनतम तापमान बढ़ा है। इसके अलावा तीन शहरों में अधिकतम तापमान में कमी आई है और 10 शहरों में न्यूनतम तापमान में गिरावट आई है। मौसम विभाग ने बताया है कि भागलपुर में रविवार को भीषण गर्मी रही। खगड़िया, शेखपुरा, बांका और नवादा भी लू की चपेट में रहा। पटना के अधिकतम तापमान में शून्य दशमलव एक डिग्री सेल्सियस की बढ़ोतरी हुई, जबकि न्यूनतम तापमान में शून्य दशमलव नौ डिग्री सेल्सियस की गिरावट दर्ज की गई। पटना में न्यूनतम तापमान 28.7 और अधिकतम तापमान 41.5 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। शेखपुरा राज्य का सबसे गर्म जिला रहा, जहां तापमान 43.2 डिग्री सेल्सियस पहुंच गया। विभाग ने Bihar में लू का ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। पटना, मुजफ्फरपुर और शेखपुरा में न्यूनतम तापमान बढ़ने से गर्म रातें होने की संभावना जताई गई है। दूसरी ओर सूरज की तपिश के कारण स्किन काली हो जा रही है। बीते रविवार को Bihar का न्यूनतम तापमान 31 डिग्री रहा। एक बार फिर से बता दें कि आज Bihar के 18 जिलों में लू चलने की संभावना जताई गई है। मौसम विभाग ने इसको लेकर ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग की माने तो पटना, मुजफ्फरपुर और शेखपुरा में तापमान बढ़ने से रातें गर्म रहेंगी। राजधानी समेत पूरे राज्य में पिछले कुछ दिनों से लगातार उत्तर पश्चिमी हवाएं चल रही है। मौसम विभाग की माने तो आज उत्तर Bihar के जिलों में अधिकतम तापमान में एक से तीन डिग्री सेल्सियस की बढ़ोतरी होगी। हालांकि दक्षिण Bihar में तापमान में कोई खास बदलाव होने की उम्मीद नहीं है।
मौसम विभाग के अनुसार रविवार को प्रदेश का न्यूनतम तापमान 31.2 डिग्री सेल्सियस पहुंच गया, जिसके चलते लोगों को रात में भी राहत नहीं मिल पा रही है। दिन और रात में भीषण गर्मी ने लोगों को परेशान कर रखा है। सुबह चार बजे के बाद ही गर्मी से कुछ राहत मिल पा रही है।